इसके अत्रिक्द राज सरकार के अधीन जो भी शास्की और निजी चिकित साले और महाविद्याले हैं वहाँ शोद करता जो भी है पिएशडी छात्र हैं पैरा पैरा जो पैरा सनातक छात्र हैं विज्ञान और तक्नीकी के उनको भी अन्मती इसी प्रकार जैसे कि भारत सरका कि संस्तानों में होगी वो दी जाएगी तरण ताल यानि स्विविंग पूल केवल खिलाडियों के प्रशिक्षन के लिए खोलने की अनमती होगी उसकी भी गाइडलाइस जारी की जाएगी एक जो महत्वपूर्ण सुचना है कि कंटेंडमेंट जोन्स के बाहर सिनेमा संस्ता तक यह भी एक अनमती मिल जाएगी मनरंजन पार्क और ऐसे स्थलो को जो स्वास्ट विभाग की गाइडलाइन्स के अनुसार होंगे उनको भी 15 अक्टूबर के बाद खोलने की अनमती होगी बिजनेस टू बिजनेस यानि जहां वन टू वन जो है प्रदर्श्री हो खेल, मनरंजन, सांस्कृतिक, धार्मेक, राजनेतिक, कारकमो और अन्य सामूइक गत्विदियों को अभी तक 100 लोगों तक अधिक्तम जो है मौजूद रहने की अनमती थी लेकिन अब 15 अक्टूबर के बाद ये निर्ने हुआ है कि किसी भी बंस्थान यानि कोई हॉल हो य उसकी जो शमता है उतने तक अधिक्तम 200 व्यक्तियों तक जो है फेस मास्ट, सोशल डिस्टेंसिंग और थर्मल स्कैनिंग और सैनिटाइजर और हैंड वाश की उपलब्दा की अन्वारता के साथ खोला जा सकेगा यानि कोई भी हॉल, बैंकेट हॉल है, कोई कमरा बढ़ा ह जो उसकी शमता है उसके 50 परसेंट तक उसमें भी अधिक्तम 200 लोगों तक खोलने की अन्मति रहेगी, कहीं अगर खुला मैदान है, कहीं अगर खुला स्थान है, वहाँ उसके छेतरफल के नुसार, फेस मास्क और सोशल डिस्टेंसिंग के अधार पर, थर्मल स्कैनिंग, स जो है, दुर्गा पूजा है, सांस्क्रिटिक कारकम है, जैसे रामलीला आदी है, या कोई भी धर्म के किसी भी कारकम में, अब जो है, किसी भी रूप में, कमरे के अंदर 200 लोगों तक, और मैदान में, अन्मति के साथ, गाइडलाइन्स के अधार पर, कार करने की अन्मति रहेगी,